इस वत के एक बड़ी ख़बर आरे हुत्तर प्रेस के प्रताब गल जिले से जहां समाजवादी पार्टी के नेता वबलाग प्रमुकपती समापती यादो के घर आज पुलिस ने की कूर्की की कारवाई समापती यादो और उनके भाई सुबास यादो के खिलाफ भोसित है डेड़ डेड़ लाग रूपे का इराम आज पुर्देश्राइल इलाके की बिनेका गाउनिवासी हैं समापती यादो जिनके घर आज पुलिस ने नियाले के आवेस पर कूर्की की कारवाई की है ये बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं उत्तर प्रेश के प्रताब गर जिले से अकलेस यादो के भी बहुत करीबी माने जाते हैं समापती यादो जिनके घर पर आज पुल्की की कारवाई की गई है ये बड़ी और अहम ख़बर आपको बतारे हैं तो प्रताब गर्जीले से या पूरो मामला आजपुर देश्वा इलाके के विनेका गाउं का है जहां विनेका गाउं निवाची ब्लाग प्रोंग पती सवापती यादो और उनके सगे भाई सुबास यादो के घर तोपहर में पुलिस ने अदालत के आदेश पर कुर्की की कारवाई की लगभग 5-6 घंटे तक भारी पुलिस बलकी मौजूदगी में पुलिस ने घरिली समानों की संपत्य को कुर्क कराने का काम किया कुर्की की इस कारवाई में अपर पुलिस अदिश्चक के लामाज सियो सिटी और कोत्वाल मौजूद रहे यही नहीं के थानों की फोर्स मौके पर बुलाई गई थी और पुलिस फोर्स की मौजूदगी में कारवाई को अन्जाम दिया गया बता दें कि ब्लाग प्रम उपती सवापती यादों के बीरुद पच्चास से अधिक मुकदमे दर्ज हैं और उत्तर प्रेस के डिजी पी ने उन पर डेर डेर लाग रुपे का इनाम कोशिद कर रखा है चार महपूर्ब इलागे के मुजाही बाजार में पट्टी कोतवाली पुलिस के साथ मुडवेड में वख़णार हैं जिसके चलते उन पर इनाम की रास बढ़ती चली गई और न्याले ने अबेट की टू की कारवाई करने का आदेश दिया है बड़ी और हम ख़वरा पुपतार उत्रपेश के प्रताबगर जिले से अब आईए आपको सुमाते हैं क्या कुछ का ना इस पूरे मामले में प्रताबगर के अपर पुलिस अधिस चक्का 26.2020 को थाना पट्टी जनपत पतावगर में मुगतमा अपरासन क्या एक सो पंचानवे बटे बीस धारा 147, 149, 149, 307, 335, 341, 188, IPC, 7CLA1, धारा 51, आपदा प्रवंधन दियम, धारा 22, महावारी सनसोधन विधेक का अभ्युक्त गर्ण सभापती यादो, सुभास यादो इत्यादी अन्य अभ्युक्तों के गिरुद्ध पंच्रिकित हुआ था जिसमें अभ्युक्तों की गिरफ्तारी हेतु माननी नियाले से निमानुसार वारण 82 प्राप्त हुआ और उसके परश्चात अभ्युक्त दस् सभापती यादो तथा सुभास यादो निवासी गर्ण ग्राम विनैका थाना आस्पूर देश्रा के घर पर पुर्की की कारवाई विवेचक अक्तर खान थाना पट्टी द्वारा संपादित किया गया है